आज हम आपको बताएंगे कैंप के माध्यम से बहाली होने पर क्या-क्या फ़ायदे हैं। सरकार कैंप के माध्यम से बहाली संसाधनों का रोना रोकर नहीं करना चाहती, ऐसे में घोटाले का बाजार गर्म है। पर आज हम आपको इस video के माध्यम से बताएंगे कि कैसे कैंप के माध्यम से बहाली हो सकती है। और अभ्यर्थियों ने अब चेतावनी दी है, अगर कैंप के माध्यम से बहाली नहीं हुई, डोमिसाइल नीति लागू नहीं हुई तो महा आंदोलन होगा। आपके स्क्रीन पर आज के अखबार की खबर भी आप देख लें और इसके बाद हम आपको कैंप के माध्यम से बहाली होने के फायदे बताएंगे। पहले खबर देखें, लिखा है मांग पूरी नहीं होने पर महा आंदोलन का ऐलान। बिहार टीईटी सीईटी उत्तीर्ण शिक्षक संघ मोर्चा जिला इकाई की बैठक और बैठक में ये कहा गया, मांग की गई कि कैंप के माध्यम से बहाली हो और डोमिसाइल नीति लागू हो। बैठक में अभ्यर्थियों ने कहा कि 2006 के नियोजन नियमावली प्रावधान के अनुसार स्थानीय नीति लागू करने, राज्य के अभ्यर्थियों को 20% मेरिट लिस्ट में ग्रेस मार्क्स देने एवं 2019 तक की रिक्तियों को जोड़कर बहाली का निर्णय लिया जाए, नहीं तो महाआंदोलन होगा। अब करें सरकार की बात। सरकार संसाधनों का रोना रोती है और कहती है कि कैंप लगाकर बहाली नहीं हो सकती। हम आपको समझाते हैं कि कैसे होता है कैंप लगाकर बहाली और कैंप लगाकर बहाली से क्या है अभ्यर्थियों को लाभ। एक ज़िले में 15 से 20 प्रखंड है और बिहार में 38 ज़िले हैं। ऐसे में एक प्रखंड में 20 से 25 पंचायत हैं। आंकड़ों को देखें तो ज़िले में 300 से 350 पंचायत लगभग होते हैं। ऐसे में अगर कैंप के माध्यम से बहाली हो तो पंचायत के आवेदकों को प्रखंड में बुलाया जाता है और प्रखंड के आवेदकों को ज़िले में नियोजन के लिए बुलाया जाता है। एक दिन में कैंप के माध्यम से 8 से 10 जिलों में नियोजन की प्रक्रिया को संपन्न कराया जा सकता है। 2014 में ऐसा ही हुआ था। 2014 फरवरी महीने की हम बात कर रहे हैं। फरवरी महीने में 2 फरवरी 2014 को 10 जिलों में कैंप लगाकर नियोजन प्रक्रिया को पूरा किया गया था। इसके बाद 2 फरवरी के बाद 8 फरवरी को भी ऐसे ही कैंप लगाकर 10 जिलों में नियोजन प्रक्रिया को पूरा किया गया था। अभ्यर्थी ये पूछ रहे हैं कि जब 2014 में कैंप लगाकर बहाली प्रक्रिया संपन्न हो सकती है तो 2020 में क्यों नहीं, क्योंकि अब तो टेक्नोलॉजी भी सरकार के साथ है। कैंप लगाकर बहाली करने से सीटों की बर्बादी को रोका जा सकता है, क्योंकि मूल प्रमाण पत्र कैंप लगाकर बहाली करने पर जमा हो जाते हैं। इससे अभ्यर्थी जो सीट बर्बादी के कारण बहाल नहीं हो पाते उससे भी बचा जा सकता है, क्योंकि एक अभ्यर्थी को 10 से 15 जगह से नियोजन पत्र अभी प्राप्त होगा अगर कैंप लगाकर बहाली नहीं की गई तो।
आपको ये भी जानना चाहिए कि इस बार जो फॉर्म जमा किए गए हैं उसमें 80 से 85 प्रतिशत वाले अभ्यर्थियों की संख्या अधिक है और ये अभ्यर्थी बाहरी अभ्यर्थी हैं, बिहार के बाहर के अभ्यर्थी हैं, क्योंकि बिहार बोर्ड से पढ़े अभ्यर्थियों का मेरिट 70 से 75 के बीच या 65 से 70 के बीच ही बन पाता है। ऐसे में उनके लिए बड़ी समस्या है क्योंकि बाहर के अभ्यर्थी अच्छे अंक लाकर सीधे तौर पर SHIKSHAK BAHALI पर अपना कब्जा जमा लेंगे और बिहार के अभ्यर्थी मुंह ताकते रह जाएंगे। पैंसठ से 70 प्रतिशत वाले अभ्यर्थियों को मौका मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन लग रहा है SHIKSHAK BAHALI में। अब अभ्यर्थी आगे आए हैं और बैठक हुई है। बैठक में ये तय किया गया है कि BIHAR SHIKSHAK BAHALI 2019 में मौके के लिए अब महा आंदोलन किया जाएगा। अगर शिक्षा विभाग और सरकार जल्द नहीं कुछ फैसला लेती है डोमिसाइल नीति और कैंप लगाकर बहाली पर, तो अभ्यर्थी अब महा आंदोलन करेंगे। SHIKSHA SUDHar रोजगार हर कदम आपके साथ है और हम आपको हर बड़ी खबर से रूबरू कराना चाहते हैं। सही और सटीक जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ, जुड़े रहे हमारे साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।